हलो फ्रेंट सब कस्वाओ गते मेरे चैनल पर आज हम अने जा रहे है बटर नान अगर आपको आज की रस्पेट अच्छे लेगे तो मेरे चैनल को लाइक सेरें सिसक्राइब जरू करें तो आए चाहिए स्टाइट करते हैं बटर नान बनाने के लिए हमें चाहिए एक ग्लास मिल्क, दो कप मैदा, तीन चमच ओईल, आदी चुटी चमच चीनी, एक चुटी चमच बेकिंग पाउडर, नमक स्वाद के नुसार, घी या बटर, अब हम दो तेयार करेंगे तो एक बर्तन लेंगे और उसमें दो कप मैदा डालेंगे, चीने डालेंगे, बेकिंग सोडर डालेंगे, नमक डालेंगे, और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, अब हम इसमें ओएल डालेंगे, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूर डालकर एक इसका डूं त्यार कर लेंगे, इसका हम सॉफ्ट डू त्यार करेंगे, हम इसमें और थोड़ा से डू दाइट करेंगे, और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, डू हमारा बन का रड़ी है, डैसमेंट हो चुका है, अब हम एक पर फिर से डू को मिक्स कर लेंगे, और इसकी लोई बना लेंगे, सेम साइज के, करेंगे. अब हम इसे रोल कर लेंगे आप इसे किसी भी साइज में रोल कर सकते हैं कि अब हुने हैं इसाज में इसाज बखल शुब कर लेंगे कि अब हो हैं इसाज में आपके लेरी लेजय हैं यहां पर मैंने थोड़ा पतला रूल किया कि मैं इसे तो वेप पकाऊंगी इसी तरह हम दूसरे को भी रूल कर लेंगे आप इसे किसी भी सेफ में रूल कर सते हैं कि मैं नहीर कि एसे हम पतले हैं आपदूराइब जापदूराइब रूल कर लेंगे आपदूराइब। अब हम इसे पका लेंगे मैंने गैस पिक तवा गरम किया है और इसके नान के एक सेड में पानी अप्लाई करेंगे और इसे तवा के बीच में रख देंगे गैस का फ्लेम हम मेडियम रखेंगे और इस पर बबल आने का वेट करेंगे जैसे ही बबल आने लगेंगे हम इसे पलट के दूसरी साइट से भी पका लेंगे गैस का फ्लेम हम मेडियम रखेंगे हम तवे को गुमा गुमा कर अच्छे से नान को पका लेंगे गैस का फ्लेम मेडियम रखें इसे हम चारो तरब से अच्छे से पका लेंगे यह हमारा नान बनकर रेडी है तो इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और इस पर बटर अप्लाई कर लेंगे इसे मच्छे से बटर से ग्रेस कर देंगे से प्रोसेस से हम दूसरे नान को पका लेंगे एक सेट में पानी अप्लाई करेंगे अच्छे से और इसे तवे के बीच में रख देंगे ग्यास का फ्लेम मेडियम रखेंगे और बबल लाने का वेट करेंगे जैसी एक सेट बबल आना सुरू हो जाए तो हम इसे पलट के दूसरे साथ से भी अच्छे से पका लेंगे ग्यास का फ्लेम मेडियम रखेंगे हाई नहीं करेंगे अज़े जाए ग्यास करो तूसरे से पका लेंगे लाएंगे इसे पका लेगे तूसरे से पका लेखेंगे नान हमारा पक चुका है, तो हम इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे, और इस पर बटर लगा देंगे, यह हमारा बटर नान बनकर रेड़ी है, अगर आपको आज की रेस्पी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक से रेंड सिस्क्राइब यह रूकर और कॉमेंट करना ना बूले, कि पंद्थ को अब्टर राइब करना ना बाइक से रेंगे, अभा देंगे, अगर बटर रड़ाद ह।